जब अंग्रेज़ भारत छोड़कर गए थे, तब उन्होंने भारत को कई हिस्सों में अलग करके छोड़ा था। तब Sikkim एक अलग संस्थान था। 1950 से 1975 तक Sikkim एक इंडियन प्रोटेक्टोरेट स्टेट था, यानी कि Sikkim के डिफेंस, एक्सटर्नल अफेयर और कम्युनिकेशन डिपार्टमेंट पे भारत का कंट्रोल था। लेकिन 1964 में जवाहरलाल नेहरू जी की मृत्यु के बाद Sikkim में उनके चोग्याल शासकों द्वारा उनको पूरी तरह अलग संस्थान होने का बयान किया जाता था। उसी समय वहाँ के स्थानिक राजकीय पक्षों ने उनके चोग्याल राजा के खिलाफ आंदोलन चालू कर दिया था, जिसमें भारत के इंटेलिजेंस एजेंसी यानी कि रॉ का हाथ था, ऐसा कहा जाता है। उसके बाद 1974 के चुनाव में Sikkim नेशनल कांग्रेस पार्टी ने बड़ी जीत हासिल की। ये पार्टी India फ्रेंडली थी, जिसने चोग्याल की पावर को कम कर दिया था। फिर भारत सरकार द्वारा थर्टी सिक्स अमेंडमेंट ड्राफ्ट करना शुरू हो गया और सितंबर 1974 में Sikkim एसोसिएट स्टेट बन गया। 16 मई 1975 को ऑफिशियल प्रेसिडेंट के साइन से Sikkim भारत का भाग।